वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपकमिंग वीडियोस में तो दो प्राइस एक्शन हमने बहुत कोशिश की है बहुत अच्छी तरह से समझाने की। अभी देखिए दो पॉइंट्स और हैं, दो एग्जीक्यूशंस। जैसे कि आपने देखा होगा मार्केट कई बार एक रेंज में रुकती है। होता क्या है कि प्राइस जब तक इस रेंज में है, ठीक है, हम लोग क्या करते हैं ना, ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, स्टॉप लॉस देते हैं, वो अलग बात है। लेकिन इसमें देखिए मार्केट हम लोगों को किस तरह से ट्रैप करती है। यहाँ पर हम लोगों को ब्रेकआउट्स दिखाए जाते हैं कि ब्रेकआउट हो गया इस तरह से, और वापस से प्राइस आपका आपकी रेंज के अंदर, और जहाँ तक मार्केट ने मूव किया वहाँ बड़ी सी पिन बार बन जाती है। जो एग्रेसिव सेलिंग कर रहे हैं, एग्रेसिव ट्रेडर्स हैं, उन्होंने यहाँ पर एक्चुअली एंट्रीज अपनी बना ली है और अब वो स्टॉप लॉस दे रहे हैं और लॉस में बैठे हुए हैं। जैसे जैसे प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाएगा उनका लॉस होगा और यहाँ से वो बाहर निकलेंगे। अब यहाँ से जितने भी जो ऑपरेटर है ना, वो यहाँ से पैसा बना लेगा। उसने सिर्फ और सिर्फ हमारी बेवकूफ़ी से पैसा बनाया। हमें ऐसा शो किया गया कि यहाँ से ब्रेकआउट्स हो रहे हैं और वापस से प्राइस रेंज के अंदर। क्या इस स्टोरी से क्या समझ सकते हैं हम लोग कि जब प्राइस आपका एक रेंज के बाहर निकले तुरंत ट्रेड नहीं कर देना है, थोड़ा सा वेट करो, सस्टेन होने देने का वेट करो। प्राइस अगर यहाँ से आपका अपसाइड की तरफ भी जा रहा है ना, ये सब बहुत पुरानी चीज़ें हैं, लेकिन अभी भी लोग इस तरह की मिस्टेक्स करते हैं। उन्हें पता ही नहीं है कि प्राइस आपका साइडवे है। उन्हें लग रहा है कि आज की रेंज प्राइस ने ब्रेक की और वो ट्रेड कर देंगे। पिछले दो तीन दिन से मार्केट एक ही रेंज में रुका हुआ है, ये देख ही नहीं रहे हैं। उनको पता ही नहीं कि प्राइस पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से एक रेंज के अंदर ही रुका हुआ है। जब स्टॉप लॉस चला जा रहा है, लॉस कर दे रहे हैं, और शाम को आकर के मार्केट क्लोज होने के बाद में जब देखते हैं ना तो पता चलता है अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी हमने मिस्टेक की। कोशिश करिए ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले अपना होमवर्क कंप्लीट करिए। इसमें हम लोगों को बहुत सारी हेल्प मिल जाती है और दिमाग मन बहुत स्थिर रहता है जब हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। बहुत शांति के साथ आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। अब जैसे प्राइस आपका अप अप साइड की तरफ इसने देखा कि क्लोज हो रहा है, नहीं हुआ, वापस से रेंज के अंदर आ गया और यहाँ पर इसने विक निकाल दी, जैसे कि इस जगह पर देखिए निकाली थी। एग्जीक्यूशंस तो नहीं ही होंगे। इसी के साथ ही साथ देखिए TELEGRAM CHANNEL पर हम लोग, हम आप लोगों को कुछ स्टॉक्स देते हैं। हम क्या बोलते हैं कि प्राइस आपका आपकी रेंज के बाहर निकल जाए, सिर्फ यहाँ पर एक कैंडल क्लोज कर दे तो ट्रेड नहीं कर दिया जाता। दोनों बातें समझ में आ रही ना। एक तो प्राइस आपका यहाँ पर निकला, आपने एग्रेसिव सेलिंग की, प्राइस ने विक बना दिया। अब हम बोल रहे हैं कि प्राइस का वेट, वेट करो, ये क्लोज हो जाए, ठीक है, क्लोज हो गया, अब ट्रेड एग्जीक्यूट कर दें, नहीं, ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं होगा। सिर्फ एक कैंडल किसी भी रेंज के बाहर निकल आएगी, हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर देंगे। प्रॉपर वहाँ पर अपने सपोर्ट्स फॉर्म होने दो। अगर आपको शॉर्ट करना है तो उसके अंदर किसी भी तरह की बेरिश फॉर्मेशंस फॉर्म होनी है और उस बेरिश फॉर्मेशन का लोड जब टूटेगा तब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे रिट्रेसमेंट पर।
ये नियम होता है शॉर्ट करने का, चाहे तो बाई करने का। इसमें थोड़ी सी हम लोग बार्गेनिंग करते हैं। बार्गेनिंग करने से ये होता है कि प्राइस में सस्ता मिल जाता है, वॉल्यूम्स की हेल्प मिल जाती है बार्गेनिंग करने में। जैसे ही प्राइस आपका अपसाइड में, हमें बुलिश फॉर्मेशन फाइंड करनी है कि प्राइस अपसाइड की तरफ जाएगा, आप कोई भी बुलिश फॉर्मेशन ब्रेक करेगा हम लोग बाई कर लेंगे। और यहाँ पर भी सेम चीज़, अगर स्टॉप लॉस हमें छोटा करना तो हमें बार्गेनिंग करनी पड़ती है। समझ में आया? ये आगे की चीज़ें हैं। एक चीज़ जो यहाँ पर अभी हम लोग देख सकते हैं या इससे समझ सकते हैं वो ये कि एग्रेसिव सेलिंग्स या एग्रेसिव बाइंग्स नहीं करनी है और सिर्फ एक कैंडल के क्लोज होने पर ट्रेड नहीं कर देना। ये एक तरह का ट्रैप होता है, हमें ऐसा दिखाया जाता है। वॉल्यूम्स भी इंक्रीज होंगे अक्सर रेजिस्टेंस पर या सपोर्ट्स पर आप देखोगे कि प्राइस जैसे टच करता है वॉल्यूम्स इंक्रीज होती हैं। सिर्फ और सिर्फ ये ट्रैप्स होते हैं, इनको समझो, समझने की कोशिश करो, बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आपकी। अभी एक दूसरा प्राइस एक्शन हम आपको बताते हैं। आप लोगों ने हायर हाई हायर लो सुने होंगे प्राइस एक्शंस में। अब स्मार्ट मनी पे आ जाते हो आप तो चौक मॉडल हो गया, चेंज ऑफ कैरेक्टर्स, दूसरा बॉस हो गया। बॉस में बॉस या चौक कोई भी हो इसमें, या फिर हायर हाई लोअर लोज, सिर्फ लैंग्वेज चेंज है, काम एक ही करते हैं। Lower low lower high lower low lower high, ये फॉर्म हो रहा है, ठीक है। इस जगह से हम लोग क्या करते हैं ना कि प्राइस जब अपने किसी भी एक सपोर्ट को तोड़ रहा है हम लोग शॉर्ट करते हैं, फिर से प्राइस ने सपोर्ट को तोड़ा हम लोग शॉर्ट कर देते हैं। इसी तरह से जब प्राइस आपका एक रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा तो यहाँ से क्या करते हैं ना हम लोग बाई करते हैं। गलत है क्या ये बाई करना? प्राइस ने रेजिस्टेंस ब्रेक किया है, गलत नहीं है, सही है, लेकिन क्योंकि ये सही है इसलिए हम लोग बाई करेंगे और ये चीज़ सभी लोग देख रहे हो और हम लोग ट्रैप हो जाएंगे, यहाँ से हमारा स्टॉप लॉस चला जाएगा। एक बात हम फिर से बोल रहे हैं, जब हम आपसे ये बात बता रहे हैं ना ट्रैप करना ऑपरेटर ऑपरेटर, तो इसका ये मतलब नहीं कि हम जब भी एग्जीक्यूशंस करते हैं तो हम हर बार सही ही होते हैं या फिर हमारा स्टॉप लॉस ही नहीं जाता, मेरा भी स्टॉप लॉस जाता है। लेकिन वो जो समझ होती है ना कि ट्रेड करने से पहले कम से कम आपके अंदर इतनी समझ तो होनी चाहिए। लेट ही सही, चलिए आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, लेकिन क्या स्टॉप लॉस हिट होने के बाद आप इस चीज़ को समझ पा रहे हो? क्या नेक्स्ट ट्रेड में आप इस चीज़ को इंप्लीमेंट कर पा रहे हो? अब आपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, स्टॉप लॉस भी हिट हो गया, समझ भी आ गया कि ठीक है यहाँ पर हमसे मिस्टेक हुई है, एक तरह से हमें ट्रैप किया गया। नेक्स्ट डे फिर से वही मिस्टेक, उसके नेक्स्ट डे फिर से वही मिस्टेक, आप ग्रो नहीं कर पाओगे, जहाँ पर हो वहीं रुके रहोगे, वहीं ठहरे रहोगे, कोई ग्रोथ नहीं होगी आपके अंदर। जब प्राइस आपका एक भी रेजिस्टेंस ब्रेक कर देना तो एक काम करना होता है, हालांकि रेजिस्टेंस के ब्रेक होने के बाद में आप ट्रेड्स तो एग्जीक्यूट करोगे, बट हमें ये देख लेना होगा कि क्या डेली टाइम फ्रेम का तो वहाँ पर कोई लेवल नहीं है, वरना इस जगह पर जहाँ पर आपने एक रेजिस्टेंस या एक लोअर हाई ब्रेक हो जाने के बाद में आपने सोचा कि प्राइस का ट्रेंड तो चेंज हो गया, अभी तक तो ये यहाँ से गिर रहा था, अब प्राइस ने यहाँ से इस जगह से रेजिस्टेंस ब्रेक किए हैं और प्राइस ही अपसाइड की तरफ चला जाएगा। आप जैसे ही ट्रेड एग्जीक्यूट करो, थोड़ी देर प्रॉफिट दिखा, वापस से प्राइस आपका चेंज हो जाए, रेजिस्टेंस टूट, रेजिस्टेंस टूटा, हाई की तरफ मार्केट गई, जैसे ही हाई पर गया यहाँ पर वेट कर, हो सकता है इसी जगह पर आपका डेली टाइम फ्रेम का एक रेजिस्टेंस पॉइंट हो, उस रेजिस्टेंस पॉइंट से टच होकर के मार्केट गिरेगी ही गिरेगी। हालांकि लोअर टाइम फ्रेम पर उसने रेजिस्टेंस ब्रेक किए हैं, मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस जब आप करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाई टाइम फ्रेम का अपना कोई रेजिस्टेंस पॉइंट था जहाँ से प्राइस टकरा करके वापस नीचे आ जाएगा। इस तरह से क्या होगा ना, हम लोग ट्रैप से बच बच जाते हैं। अभी आगे की वीडियो में आप देखोगे तो ये सारी चीज़ें हमने समझाई हुई हैं लाइव मार्केट में, वहाँ पर आपको क्लियर हो जाएंगे। इसी तरह से कई बार ऐसा होता है कि एक आपका रेजिस्टेंस है, प्राइस हाई पर जा रहा है, वापस से नीचे की दिशा में, वापस से अपसाइड की तरफ। यहाँ पर इसने ब्रेकआउट तो कर दिया बट इसके अंदर वॉल्यूम्स नहीं आई, वॉल्यूम्स उतनी आ रही हैं जितनी नॉर्मल वॉल्यूम्स थी, बाकी कैंडल्स में आ रही उतनी ही वॉल्यूम्स उधर भी आ, तो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं हुए और प्राइस आपका अपसाइड की तरफ चला गया। क्या होगा ना, ये एक तरह का फिल ब्रेकआउट होगा, वापस से प्राइस आपका आपके लेवल के नीचे आ जाएगा। अगेन देखिए मार्केट अपसाइड की तरफ, और जब आपको दिख जाए कि वॉल्यूम्स के भी ब्रेकआउट हो गए हैं तब आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। आपका ये ट्रेड बहुत कम चांस रहेगा कि फिर आपके अपोजिट डायरेक्शन में चला जाए। ये वो टेक्निक होती है जिसमें कि हम लोग वॉल्यूम्स के थ्रू, जो वॉल्यूम्स का यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ से बच सकते हैं। इससे चीज़ हम आपको बता दें ना, उसका आप यूज़ किया, किया करो, आप देखना कि इम्प्लीमेंट हो जाएगा। जैसे कि एक एरिया हो गया, ये थोड़ी सी टेक्निकल चीज़ है कि एक कैंडल ये बन गई आपकी, जिस कैंडल ने सबसे पहली बार ब्रेकआउट दिखाया बाहर की तरफ गई है, उसकी मान लीजिए जो वॉल्यूम है वो इतनी आई है, यहाँ पर आपकी हंड्रेड वॉल्यूम्स है। वापस से क्या हुआ ना, प्राइस आपका रेंज के अंदर आया, ठीक है। असल में होगा क्या कि जिस कैंडल ने सबसे पहले आपका ब्रेकआउट दिखाया है, ये अगर एक मदर कैंडल फॉर्म हो रही है या फिर ये कोई बुलिश फॉर्मेशन है जिसके कि ब्रेकआउट के बाद में हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, तो आप क्या करोगे, हमें ब्रेकआउट्स चाहिए होते हैं उस कैंडल्स की वॉल्यूम से ज़्यादा के ब्रेकआउट जिस कैंडल ने हमारी रेंज के बाहर सबसे पहली बार क्लोजिंग की। अब यहाँ पर मान लीजिए ये वाली वो कैंडल जिसने सबसे पहली बार क्लोजिंग की है, सबसे फर्स्ट टाइम जिसने क्लोजिंग की, तो यहाँ पर जैसे ही प्राइस बाहर की तरफ निकला इसकी वॉल्यूम है हंड्रेड वॉल्यूम्स है। अब जैसे ही प्राइस आपका इस वाले रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा, यहाँ पर आपको हंड्रेड से ज़्यादा की वॉल्यूम देखनी है। अगर इससे ज़्यादा की वॉल्यूम आ गई तो ब्रेकआउट सक्सेसफुल है। इस चीज़ को चार्ट्स पर देखेंगे, स्टार्ट करते हैं और एक एक करके लाइव ट्रेड करके इन सारी चीज़ों को समझते हैं। हेलो ट्रेडर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग ट्रैपिंग को थोड़ा सा अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। अब क्योंकि 40-45 मिनट या एक घंटे की वीडियो में इतने बड़े सब्जेक्ट को कवर कर पाना मतलब इट्स इम्पॉसिबल टाइप की चीज़ है, बट फिर भी जितना हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा और कम समय में हमने चीज़ें क्लियर करने की कोशिश की है। आज के इस वीडियो में हमने अपने दो दिन के ट्रेड्स को कंबाइन किया है एंड दोनों ही दिन के ट्रेड्स में हमने ट्रैपिंग को ही कवर करने की कोशिश की है। तो काफ़ी मेहनत लगी बिकॉज दो तीन दिन हो चुके हैं वीडियो को बनाते हुए। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। एंड TELEGRAM CHANNEL का लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग चाहो तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें जो मॉर्निंग में हम शेयर करते हैं। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
Good morning traders, Hindustan Aeronautic आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर हमने जो अपनी एंट्री ली है 3837 पर अपनी एंट्री ली है, बाई साइड की तरफ अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया। इसके अंदर आज जो एक हमने छोटा सा रूल ब्रेक किया, हालांकि इस तरह से देखा जाए तो हमें 3819 पर निकल जाना चाहिए था, बिकॉज हमारी जो एंट्री थी वो इस जगह पर हो गई थी। तो ऑर्डर बुक में देखिए यहाँ पर टाइमिंग आपको जो शो होगी 3837 का जो एंट्री पॉइंट था अपना, ये हमने लिया था करीब 9:40 पर अपनी एंट्री ली थी और करीब एक घंटे के बाद अपना स्टॉप लॉस हमने इसके अंदर प्लेस किया है, क्योंकि प्राइस थोड़ा सा हमको साइडवेज मूवमेंट दिखा रहा था। एंड यहाँ पर आप देखोगे कल की जो सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल थी, इस कैंडल का जब हम लो मार्क कर लेते हैं और आज की कैंडल का हम लो मार्क करते हैं 9:15 की कैंडल का, तो ये दोनों जो मिल करके एक जोन बना देते हैं ना, बहुत इंपॉर्टेंट जोन बनाते हैं। हालांकि प्राइस को 9:15 के नीचे भी नहीं आना चाहिए था, वो डाउन मूव इसने दिखाया, एक सडन मूव आया था, तुरंत मूव आया था। हमने एंट्री ली तो प्राइस सीधे सीधे नीचे की तरफ आने लगा था, लेकिन इतना कॉन्फिडेंस था कि अगर प्राइस इस रेंज पर आए तो इससे एक रिजेक्शन बहुत ज़्यादा चांस है कि देखने को मिल सकता है, क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, अपना सपोर्ट एरिया है। और जैसा हमने सोचा एज इट इज़ वैसे हुआ कि प्राइस जैसे नीचे की दिशा में यहाँ से उसको रिजेक्शन मिला और वापस से प्राइस फिर दोबारा फिर नीचे की तरफ घूम के इसने नहीं देखा। और जो अपना एंट्री पॉइंट था अप साइड की तरफ एक क्लोजिंग कर देने के बाद में ये जो ब्लैक वाली कैंडल है, यहाँ से अगेन देखिए एक रिट्रेसमेंट और प्राइस सीधे मेरा अप साइड की तरफ, और इसने हमारा डे हाई भी ब्रेक कर दिया। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, अच्छा यहाँ पर पोजीशन बुक देख लेते हैं। पोजीशन बुक में ओवरऑल इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चला है फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड के अराउंड का चला। इन दोनों जोन्स को हम डिलीट कर देते हैं। स्टॉप लॉस, हाँ स्टॉप लॉस और एंट्री के दोनों पॉइंट्स रहने देते हैं। यहाँ पर हमने थोड़ी सी लिबर्टी ली, आप ये भी कह सकते हो कि हमने रूल्स अपने ब्रेक किए, बट जब आप लाइव मार्केट में लगातार ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हो, काम करते हो, तो कुछ कुछ प्राइस एक्शंस ऐसे होते हैं, मेजर प्राइस एक्शंस, जो कि आपको याद रह जाते हैं। किसी भी स्टॉक को आप उठा करके देख लो, ये जो लास्ट वाली अपनी कैंडल बनती है ना 325 की कैंडल, बहुत इंपॉर्टेंट होती है। प्राइस कभी भी अगर इस कैंडल के पास में आया ना तो उसको सडन ब्रेक नहीं करे, एक रिजेक्शन और रिजेक्शन के बाद अगर दूसरी बार उसको ब्रेक कर देता है तो मूवमेंट देखना आप डाउन साइड की तरफ के होंगे। अगर अप साइड की तरफ जाना तो प्राइस यहाँ से पहले रिट्रेस होगा और वापस से अप साइड की तरफ जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल होती है। यही आपकी नाइन फिफ्टी, नाइन फिफ्टीन की कैंडल हो गई। एक कैंडल होती है आपकी 945 की कैंडल हो गई, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। कब किस तरह से कौन सी कैंडल का यूज़ होगा ना, ये चीज़ बहुत मैटर कर जाती है। अब क्योंकि एच एल को ट्रेड करने से पहले हमारा जो अपना ट्रेंड एनालिसिस था, ट्रेंड जो हमने डिफाइन किया था, ये अप साइड में था, तो बहुत ज़्यादा हमको चांस लग रहे थे कि मार्केट अगर नीचे की दिशा में है तो यहाँ से इसके अंदर रिजेक्शंस देखने को मिल सकते हैं, और वैसे हुआ, प्राइस भी सीधे अप साइड की तरफ। चलिए ये तो लोअर टाइम फ्रेम की बात हो गई। अभी हम लोग एक चीज़ जो देखेंगे आज के सेशन में, समझने की कोशिश करेंगे, एक जो ट्रैप होता है ना, ये याद रखो, जहाँ पर सारी सा, सारे के सारे सारी दुनिया जहाँ पर ट्रैप होगी ना, पैसा वहीं बनेगा। जहाँ पर ज़्यादातर लोग ट्रैप होंगे वहाँ पैसा बना ले, बना ले जाओगे। और एक चीज़ जो हमने बोली थी आपसे पहले के वीडियोज़ में भी बोली है, वो पॉइंट्स जो कि सभी देख रहे हैं, जो कि सब लोग देख रहे हैं और वही आप भी देख रहे हो, तो मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रहा है।
हमें अपोजिट होकर के चलना पड़ेगा। मेजॉरिटी जिधर है उधर नहीं, जिधर कम लोग हैं और जिधर जाने के लॉजिकल चांसेस ज़्यादा हैं, हमें उस साइड की तरफ अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने होंगे और उसी तरह से अपनी एनालिसिस भी करनी होगी। ट्रैप को किस तरह से हम लोग समझ सकते हैं, जैसे कि एच एल, अब ये जो ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं इसी का एग्जांपल लेकर के हम आपको दिखाते हैं। ये एक बड़ी सी कैंडल है, एक ग्रीन कैंडल है। आप देखोगे जो इसका ब्रेकआउट हुआ है बहुत ज़्यादा वॉल्यूम के साथ इसका ब्रेकआउट हुआ था, काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम आई थी। प्रीवियस जो सेशंस रहे हैं लगातार प्राइस आपका नीचे की दिशा में गिर रहा है, यहाँ से लगातार प्राइस आपका नीचे की दिशा में गिरा है। ये सबसे पहली वॉल्यूम इंक्रीज हुई थी, ये जो ग्रीन वाली कैंडल आपकी है, और इसके बाद में ये वाली जो कैंडल है इसकी वॉल्यूम इंक्रीज, और यहाँ से फिर मार्केट सीधे अपसाइड की तरफ चली गई। अब हम ट्रेड तो इस दिन कर रहे हैं और वॉल्यूम्स जो देख रहे हैं वो यहाँ की देख रहे हैं, ऐसा क्यों? इन दोनों को कोरिलेट करो आपस में, इनके कनेक्शंस बनाओ, क्या हो सकता है। जो चीज़ हम आपसे बोल रहे हैं कि ट्रैपिंग पिछले चार दिन से हम लगातार देख रहे हैं कि इसके अंदर नेगेटिव कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं, वॉल्यूम्स भी आप देखो गिर रही हैं और कल के सेशंस की जो वॉल्यूम्स है वो ज़्यादा हैं। आज क्या हो सकता है, हम लोग इसी के ऊपर डिस्कशन करेंगे आज के वीडियो में। सो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर हमने आज एच एल में जिस लेवल से ट्रेड एग्जीक्यूट किया वो लेवल हमने ड्रॉ करके दे दिया था और वहाँ पर लिख दिया था कि वॉच दिस लेवल, देखो कि एच एल में आज के सेशन में इस लेवल से क्या हो सकता है। तो जो स्टॉक हम ट्रेड करें वो स्टॉक हमने वहाँ पर दे दिया, जिस लेवल से हम ट्रेड करें वो लेवल उठा करके हमने वहाँ पर शेयर कर दिया। टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अपने स्टॉक्स, लेवल्स, बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है। काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम यूट्यूब पर एक्टिव नहीं रह पाते हैं तो फिर हम टेलीग्राम के थ्रू आप लोगों को अपडेट कर देते हैं। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। चीज़ हम आपको बताते हैं और उसका विशेष ध्यान रखना, जैसे कि हम लोग अपनी इस ब्लू वाले कैंडल का लो मार्क कर लें, सारी मार्किंग्स हम रिमूव कर देते हैं। चलिए मार्केट देखिए किस तरह से हमें सिग्नल्स देती है और कैसे यहाँ पर लोग ट्रैप होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जब हम ट्रैपिंग की बात कर रहे हैं तो हर बार हम इन ट्रैप्स को समझ सकते हैं या हर बार हम सक्सेसफुल हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। हम भी फेल होते हैं। हो सकता है ये जो स्टॉप लॉस हमने लगा रखा है ना, ये वाला पोजीशन बुक ऑर्डर बुक में चलिए, ये स्टॉप लॉस 3819 का जो लगा हुआ है मेरा चला जाए चला जाएगा तो चला जाएगा। हमारा जो अपना काम बनता है अपने एनालिसिस को बहुत कॉन्फिडेंस के साथ रीड करना है, कैंडल्स को रीड करना है और उसके ऊपर बहुत कॉन्फिडेंस के साथ फिर बिलीव करके हमें आगे की तरफ के ट्रेड्स को होल्ड करना है। ये नहीं है कि जब तक हम प्रॉफिट्स में हैं तब तक तो एनालिसिस के ऊपर बिलीव है। जैसे रेड में आए अब पैनिक सिचुएशंस क्रिएट हो गई हैं, अब हमने सही किया या गलत किया है इसके क्वेश्चन आंसर्स मन में चलने लग गए और इसी हड़बड़ी में हमने अपने ट्रेड्स को स्क्वायर ऑफ कर दिया। स्टॉप लॉस नहीं गए, स्क्वायर ऑफ कर दिया और जैसे स्क्वायर ऑफ किया मार्केट सीधे आपका टारगेट दे गई। मॉरल ऑफ द स्टोरी कि एनालिसिस तो कीजिए लेकिन उसके ऊपर बिलीव करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आपका एनालिसिस करना था। यहाँ पर इस ब्लू वाली कैंडल का हमने जस्ट लो मार्क कर लिया। अब देखिए कि प्राइस कर क्या रहा है, वॉल्यूम कम, वॉल्यूम कम, वॉल्यूम कम, प्राइस नीचे, हाइज देखिए, हाइज नीचे की तरफ शिफ्ट हुए। इस ग्रीन वाली कैंडल के बाद से हाइज जो है आपके ये नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, अगेन नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, अगेन नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं एंड अगेन डाउन साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। मतलब हाइज नीचे की तरफ गिरते चले जा रहे हैं और वॉल्यूम्स भी कम है। मतलब क्या है इसका? क्या हमें इसके अंदर स्ट्रेंथ दिख रही है या फिर हमें ये वीकनेस शो कर रही है मार्केट? वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं और प्राइस आपका नीचे की दिशा में आ रहा है। क्लियर है ना? एक तरह से हम ये देख रहे हैं कि प्राइस हमारे नीचे तो आ रहा है बट इसके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है डाउन साइड की तरफ आने की। ओके, यहाँ से हम इन सभी मार्किंग्स को रिमूव कर देते हैं। अब इसके अपोजिट सोचो, जो भी ट्रेडर या जो भी एग्जीक्यूशन के लिए जा रहे हैं वो अगर वॉल्यूम्स को नहीं पढ़ रहे, सिर्फ प्राइस को देख रहे हैं, तो क्या देखेंगे ना कि प्राइस में तो लगातार रेड कैंडल बन रही है, आज भी चलो ट्रेड करते हैं और आज भी रेड कैंडल बनेगी, या फिर हम लोग डाउन साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। और हिंदुस्तान एरोनॉटिक के अंदर जब आप जाओगे ना तो आप देखोगे कि नाइन फिफ्टीन के इसने लो भी ब्रेक किया है। हालांकि जो प्राइस एक्शंस एग्जीक्यूशंस के लिए चाहिए थे वो यहाँ पर क्रिएट नहीं हुए हैं। हाँ, नाइन फिफ्टीन का जस्ट लो ब्रेक हो गया, ये देखिए, तो क्या ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा? लेकिन बहुत से ऐसे लोग होंगे जिन्होंने यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट किया होगा, तभी तो प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया है। अब ऐसा तो है नहीं कि देखिए यहाँ पर मार्केट में क्या हो रहा है कि मेरा पैसा आपकी जेब में, आपका पैसा मेरी जेब में। अब ऐसा तो होगा नहीं कि दस लोगों का पैसा बीस लोगों में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, ज़्यादा पैसा कम लोगों में डिस्ट्रीब्यूट होगा। तभी तो बोलते हैं ना कि नाइन्टी या नाइन्टी जितना भी रेशियो बताया जाता है वो एग्जैक्ट नहीं मालूम है हमको, बट नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा लोग जो लॉस करते हैं तो नाइन्टी परसेंट लोगों का पैसा दस परसेंट लोगों के पास जा रहा है। तो मेजोरिटी क्या कर रही है ना, मेजोरिटी यहाँ पर वो काम कर रही है जो कि सब करने के लिए जा रहे हैं। यहाँ पर प्राइजेस के लोज ब्रेक हो रहे हैं, हम भी देख रहे हैं, आप भी देख रहे हो, ठीक है, नाइन फिफ्टीन के नीचे प्राइस चला गया, लो मार दो, शॉर्ट कर दो, हो गया। जिसे इस नाइन फिफ्टीन का थ्री ट्वेंटी फाइव की इंपॉर्टेंस नहीं मालूम वो ट्रेड एग्जीक्यूट कर देगा। डेली टाइम फ्रेम पर भी बेचारा देख रहा है कि हमारा यहाँ पर रेड कैंडल्स ही बन रही हैं, तो क्या करेगा ना, ठीक है हम शॉर्ट कर देंगे। पिछले चार दिन से तो लगातार पूरे वीक से मार्केट गिरी रही है ना, बारह तेरह चौदह पंद्रह सत्रह, चार दिन से लगातार मार्केट गिर रही है, आज भी गिर ही जाएगी। अब यहाँ पर देखिए एनालिसिस आपको इस तरह के ट्रैप से कैसे बचा ले जाएगी, एक सही एनालिसिस कैसे बचा करके ले जाएगी। एक जैसे ग्रीन कैंडल बनी, हमने इसका लो मार्क कर लिया। आप देखोगे कि जैसे ही इस ग्रीन वाली कैंडल के लो पर प्राइस ने आकर के मूवमेंट शो किए हैं, इसके अंदर रिजेक्शन दिख गया और वॉल्यूम्स कम हो गए। नेक्स्ट डे क्या हुआ है कि प्राइस ने अपने लोज को अप साइड की तरफ शिफ्ट किया, हाइज को अप साइड की तरफ शिफ्ट किया, वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो गए। अब आज अगर एच को डाउन साइड की तरफ गिरना था तो क्या करना होगा ना, कल के सेशन का लो ब्रेक करना होगा इसे। कल के सेशन ने जहां तक अपना लो लगाया था इसका लो ब्रेक करना होगा, मतलब कि अपने लोज को डाउन साइड की तरफ शिफ्ट करना होगा। बट आप देखोगे स्ट्रांगनेस मार्केट ने किस तरह से शो की है, एक स्विंग हाई लगा करके, एक गैप अप लगा करके उसने वापस से अपने लोज को अप साइड की तरफ शिफ्ट कर दिया, मतलब कि स्ट्रांगनेस हमें शो की, एक और यहाँ पर दो। और प्राइस ऑलरेडी हमारे एक सपोर्ट से कल के सेशन, कल से पहले के सेशन में रिजेक्शंस ले चुका है। कल के सेशन में भी इसने लोज को अपसाइड की तरफ शिफ्ट किया था, आज के सेशन में भी इसने लोज को अपसाइड की तरफ शिफ्ट कर दिया और अपने लोज को पूरी तरह से प्रोटेक्ट कर ले गया।
क्लियर है ना? अब देखिए क्या हो सकता है, एक ग्रीन कैंडल के फॉर्मेशन हमें यहाँ पर मार्केट में नजर आ रहे हैं कि प्राइस ग्रीन कैंडल फॉर्म कर सकता है। अब डेली टाइम फ्रेम पर तो एनालिसिस, इसको फिर से समझिए। यहाँ पर, यहाँ पर एक अपनी ग्रीन कैंडल है, प्राइस क्या कर रहा है, लोज लोज एंड लो। जैसे प्राइस अपने सपोर्ट पर आया, सपोर्ट से रिजेक्शंस लिए, सपोर्ट लिए एंड सपोर्ट लेने के बाद में फिर से देखिए प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। इसमें क्या हुआ ना कि लोज अपसाइड की तरफ शिफ्ट हुए। ये स्ट्रांगनेस के निशानी होती हैं। आप इससे किसी भी स्टॉक के अंदर की स्ट्रेंथ पता कर सकते हो और जब हम इसके अंदर वॉल्यूम्स की रीडिंग ऐड कर देते हैं तो ये और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं। ओके, अब आज के सेशन में क्या हुआ कि मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग दिखा दी और गैप अप ओपनिंग के साथ ही साथ कल के सेशंस के लोज को उसने प्रोटेक्ट किया और प्राइस ने क्या किया ना कि कल की जो सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल थी, जो अभी हमने आपको बताया ना कि सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल के लोज से सपोर्ट लेकर के अपसाइड की तरफ चला गया। तो कल की सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल की लो के नीचे इसने क्लोजिंग नहीं की और यहाँ से ये एक पिन बार इसने लोअर टाइम फ्रेम पर कुछ इस तरह की पिन बार फॉर्म की और सीधे प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। अब समझ में आया ना कि किस तरह से रीडिंग्स चल रही है, क्या हो रहा है। और यही ऐसा सिर्फ आप एच एल के ही अंदर नहीं, किसी भी स्टॉक में कर सकते हो। और ये एक बात याद रखना, जहाँ पर आप ट्रैप्स को समझ ले गए, ट्रैपिंग्स को अगर समझ ले गए ना तो बहुत सारी चीज़ें आपकी शॉर्ट आउट हो जाती हैं, समझ में आने लगती हैं कि मार्केट किस तरह से मूव कर सकती है, करती है, किस तरह से मूव करेगी। इस, किस, इस एक पॉइंट की भी एनालिसिस हम लोग कर सकते हैं। अब यहाँ से सारी मार्किंग्स को हम लोग फिर से रिमूव कर देते हैं। अब पिछले तीन दिन के सिर्फ आप लोज को ड्रॉ करो, एक, दो, और आज का जो लो है एक्सपेक्टेड जो कि नहीं टूटना चाहिए वो ये वाला है। अब आ जाओ आप सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। यहाँ पर देखिए प्राइस किस तरह से हाइज लगा रही है, low again low again low again. क्या हो सकता है, ये जो एरिया है ना यहाँ तक प्राइस आपका रिट्रेस होकर के और वापस से स्विंग्स। नेक्स्ट टारगेट पॉइंट्स ये वाले। कोई भी ट्रेड आपको एग्जीक्यूट करना है आप इस तरह से एग्जीक्यूशंस करो, देख करके सीधे कि रेड कैंडल बन रही है या प्रीवियस डे के लो, जो हमारी इंपॉर्टेंट कैंडल उसका जस्ट लो जा रहा है, सपोर्ट्स ब्रेक हो रहे हैं या रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहे हैं, यही होगा। और फटाक से आपने कोई भी डिसीजन बस यूं ही ले लिया, आपका मन कि आपने एक डिसीजन ले लिया। एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले एक प्रोफेशनलिज्म जो होता है वो यही है कि उस, आप उसको बहुत अच्छी तरह से रीड करो, समझो, समझने की कोशिश करो। अब देखिए यहाँ से ऑर्डर बुक में हम लोग आते हैं, कंट्रोल सी, ये अपना एंट्री का पॉइंट है। And stop loss, stop loss हमने थोड़ा सा लेट लगाया था, थोड़ा सा लेट क्यों, एक घंटे के बाद हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया है, तो उसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते हुए चलिएगा। ये कभी कभी इस तरह की लिबर्टी हम ले लेते हैं, लेकिन अक्सर आप देखोगे कि पूरा एक रूल्स के अकॉर्डिंग ही चलते हैं। हाँ, आज के सेशन में जब जैसे ही हमने एंट्री ली वैसे ही मार्केट बिल्कुल सडन मूव का डाउन साइड की तरफ आ गया। ये तो अब देख रही ना आपको ग्रीन कैंडल, सीधे मार्केट नीचे की तरफ गिरने लग गई थी। फिर एक, क्योंकि पहले से हम एनालिसिस कर चुके थे तो हमें मालूम था कि कल की 325 की कैंडल है, यहाँ से प्राइस आपका रिजेक्ट हो सकता है, तो हम थोड़ा सा रुके, थोड़ा सा रुके। इसके बाद में प्राइस जब अप साइड की तरफ चला गया ना, तब फिर हमने जो एरिया था अपना यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगाया। 3000 कुछ रुपए का अपना स्टॉप लॉस बनाया आज के सेशन में। 190 क्वान्टिटीज़ हैं। सो इसको करते हैं ठीक। सो एंट्री और एंट्री हो गई, ये आपका स्टॉप लॉस पॉइंट हो गया। और एक चीज़ और, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमने आप लोगों को ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए एक स्टॉक दिया था Adani enterprises. Adani enterprises trade execute, क्योंकि अडानी में होता क्या है ना कि इससे पहले भी जब हमने अडानी को ट्रेड करने की कोशिश की तो वो एग्जीक्यूशंस हुए नहीं हैं, वो फेल हो गए हैं। वो चाहे अडानी पोर्ट हो चाहे अडानी एंटरप्राइजेस हो, एस्प्रेसो में ये स्टॉक्स ट्रेड हम नहीं कर पा रहे पिछले कई दिन से। हालांकि लास्ट सेशन में हमने ये दिए थे स्टॉक्स ट्रेड करने के लिए। इसके बाद में हुआ क्या कि अडानी एंटरप्राइजेस हमने आप लोगों को दिया, बट जल्दबाजी कहिए या कुछ कहिए, वो कॉन्फिडेंसली एंटरप्राइजेस की जगह वो ट्रेड हमारा एग्जीक्यूट हो गया पोर्ट, अडानी पोर्ट के अंदर। अब अडानी एंटरप्राइजेस का जो प्राइस है उसके अकॉर्डिंग जब हमने अपना स्टॉप लॉस काउंट किया था तो करीब 500 क्वांटिटीज आई थी, 500 के आसपास कुछ क्वांटिटीज आई थी। आप देखो स्क्रीनशॉट हमने उसका ग्रुप में शेयर किया था कि जब वो ऑर्डर्स हमारे रिजेक्ट हुए हैं, तो क्योंकि ट्रेड तो हमें अडानी पोर्ट्स में, अडानी एंटरप्राइजेस में ही करना था, तो अडानी एंटरप्राइजेस के अकॉर्डिंग हमारी क्वांटिटीज थी 500। और जब आप अडानी पोर्ट को देखोगे तो अडानी एंटरप्राइजेस से अडानी पोर्ट का प्राइस बहुत कम है, तो उससे करीब 3 गुना क्वांटिटीज, अगर हमें उस पर ट्रेड करना होता तो करीब हम 1500 से कम तो क्वांटिटीज हम नहीं ही लगाते अडानी पोर्ट के अंदर। क्या चीज़ हम क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम ट्रेड उसी पर करना चाह रहे थे अडानी एंटरप्राइजेस पर ही, बट जैसे हमने देखा कि अडानी पोर्ट पर ट्रेड एग्जीक्यूट करने गए और स्टॉप लॉस वो जो ऑर्डर था हमारा वो रिजेक्ट हो गया, तो फिर हम ये क्रॉस चेक करने भी नहीं गए कि हमने क्या सही स्टॉक पर अपनी एंट्री ली थी या नहीं ली थी। उसे इसको थोड़ा सा लाइट वे में लेकर के हम बैठ गए थे। उसके बाद भी जब मार्केट बंद हुई और दो तीन लोगों के कमेंट्स आए कि हमने स्टॉक दिया था एंटरप्राइजेस और किया है पोर्ट में, तब ये चीज़ हमको रियलाइज़ हुई। फ़िलहाल ये तो हो चुका है, सिर्फ जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन हमने आपको ये चीज़ अपनी शेयर की है। आज का जो अपना मेन एनालिसिस है एच एल के अंदर है और क्या चीज़ क्या देखते हुए हमने ये ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया, इसके ऊपर हमने एक छोटा सा डिस्कशन आप लोगों के साथ किया है, किस तरह से हम लोग ट्रैप्स से बच सकते हैं। इस ट्रेड को चलने देते हैं और भी अगर हम इस ट्रेड को चलने देते हैं और एक इस ट्रेड को चलने देते हैं और कोशिश करेंगे कि एक एग्जांपल हम आपको और दें ट्रैप्स के ऊपर, ताकि जो ट्रैप का कॉन्सेप्ट है ना ये समझ में आ जाए। क्योंकि मार्केट चल जाने के बाद में ये हो जाता वो हो जाता, वो मार्कर से वो वाइट बोर्ड के ऊपर और एलईडी स्क्रीन्स के ऊपर बड़ा बड़ा बना करके ये वो वो समझ में नहीं आता। अगर आ रहा है, काम करना आ रहा है, समझ है, तो उस चीज़ को लाइव मार्केट में हम लोग प्रैक्टिस करें और वो चीज़ अगर हम देख पा रहे हैं कि जो हम चाहते हैं उस तरह से मार्केट रिएक्ट कर रही है, तो उसे सभी लोगों के साथ शेयर किया जाता है कि बाकी सभी लोगों का भी कुछ ना कुछ फ़ायदा हो। तो ये सारी चीज़ें हैं कि जब भी हम कोई चीज़ बता रहे समझा रहे तो वो वाकई में मार्केट के अंदर काम करें, उससे लोगों को बेनिफिट हो रहा है, उससे उनको मदद मिल रही है रीडिंग्स करने में और एनालिसिस करने में भी। टारगेट आज के सेशन में हम लोग जो लगा के रखेंगे, जस्ट राउंड नंबर का अपना टारगेट होगा थ्री नाइन डबल जीरो इसके पास। ये आज का हमारा टारगेट होगा। हम मेन जो स्विंग हाई यहाँ तक का टारगेट लेकर के नहीं चल रहे हैं, क्योंकि वही चीज़ है जो कि सबको दिख रही है। ये इंपॉर्टेंट एरिया है, यहाँ पर सभी लोग देख रहे हैं कि टारगेट्स बुक करने होंगे, तो प्राइस अगर वहाँ तक हो सकता है ना भी जाए, उस वहाँ तक जाने से पहले मार्केट नीचे की तरफ आ जाए, गिर जाए, ऐसा हो सकता है। इसलिए जो टारगेट हम अपना लगा करके रखेंगे थ्री नाइन डबल जीरो। <laughs> तो थोड़ा सा है ना, एक तिरछी निगाह रखनी पड़ेगी। ये सब लोग देख रहे हैं, अब सभी लोग अपने टारगेट्स अगर बड़े लेकर के चल रहे हैं तो वो कहाँ रखेंगे, स्विंग हाई पर। तो ये तो सब लोग देख रहे हैं ना कि स्विंग हाई, स्विंग हाई, तो सभी लोग स्विंग हाई पर रख देंगे। और क्या हो सकता है ना कि मार्केट स्विंग हाई तक जाए ही ना, यहाँ पर बहुत सारे सेलिंग्स के ऑर्डर पड़े हों और प्राइस वहाँ तक ना जाए और नीचे से गिर जाए। अब बैठे हैं सेल करने वाले ऊपर, और जिन्होंने सोचा था कि प्रॉफिट हम अपसाइड की तरफ बुक करेंगे, अब वो धीरे धीरे लॉस में जा रहे हैं। इससे क्या हो रहा है ना, सेलर्स के भी ट्रेड्स एग्जीक्यूट नहीं हुए और जो बाई करके रखे हुए उन वो भी धीरे धीरे करके अब उनके जो प्रॉफिट्स हैं वो कम हो रहे हैं। तो ऐसा सोच करके चलना पड़ता है, स्विंग हाइज के पास में नहीं। पहले हम देखेंगे यहाँ पर अगर मार्केट सस्टेन हो गया और इसने अप साइड की तरफ अपने स्विंग से रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, तब तो हम स्विंग हाई के लेकर के चलेंगे, अदरवाइज हम थ्री नाइन जीरो जीरो के एक रुपये नीचे ही जितने भी हमारे क्वांटिटीज है सब स्क्वायर ऑफ करके सिस्टम कर देंगे off. So thanks and wait करते हैं आज के एनालिसिस में। हेलो ट्रेडर्स, ये जो लास्ट कैंडल अपनी बनी है तीन बजे ये कैंडल कंप्लीट हो गई है और जो कैंडल रनिंग है तीन बजकर पाँच मिनट पर ये भी कैंडल कंप्लीट हो जाएगी। प्राइस ने हमको हमारी एंट्री के बाद अप साइड की तरफ करीब एक परसेंट का मूवमेंट दिखाया था। हालांकि हमारा जो एक्सपेक्टेशंस थी ये यहाँ से लेकर के करीब थ्री नाइन डबल जीरो के आसपास से करीब डेढ़ परसेंट का टारगेट हमें बुक करना था, बट प्राइस ने अप साइड का मूवमेंट दिखाया और वहाँ से सीधे ही नीचे की तरफ गिर गया, यहाँ पर ऊपर गया और ये नीचे गिर गया। और फिर देखिए पूरे दिन ये साइड वे ही रहा है। लेकिन एक जो सबसे सेटिस्फाइंग चीज़ अपने लिए हुई है, हमारा स्टॉप लॉस लास्ट तक सेफ रहा है। जिस तरह से हम लोगों ने मॉर्निंग में अपनी एनालिसिस की थी कि एक ग्रीन कैंडल फॉर्म होनी चाहिए, सो एक ग्रीन कैंडल बनी है। जिस तरह से प्राइस को अपने डे लोज प्रोटेक्ट करने चाहिए थे, प्राइस ने अपने डे लो प्रोटेक्ट किए हैं। एंड 325 की जो कैंडल थी, क्योंकि मॉर्निंग में हम लोगों ने देखा था कि ये एक इंपॉर्टेंट कैंडल डे लो प्रोटेक्ट होने चाहिए, तो यहाँ पर देखिए पूरी तरह से अपना डे लो प्रोटेक्टेड है। हाँ, ये दूसरी बात है कि प्राइस साइडवे रहा और कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं। अभी भी आप जब देखोगे तो इसके अंदर प्रॉफिट क्या टू थाउजेंड के आसपास कुछ प्रॉफिट चल रहा होगा, टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड नीचे, तो वन इस टू वन ही मानेंगे इसको, करीब वन, वन इस टू वन भी नहीं है, टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का प्रॉफिट है। एंड अभी चल रही है मार्केट, एक कैंडल का हम और वेट करेंगे जस्ट, क्योंकि जो रेजिस्टेंस हमको दिख रहा है, ये जो डे हाई की कैंडल है ना, ये ग्रीन वाली कैंडल, यहाँ से फिर से प्राइस हो सकता है रिजेक्ट हो जाए, रिजेक्शन अगर यहाँ तक पहुँचता है तो, क्योंकि पूरे सेशन में ये वाली जो इंपॉर्टेंट कैंडल अपनी बनी है दस बजकर पचास मिनट की कैंडल, इसका लो मेरे लिए अब एक रेजिस्टेंस बन चुका है।
सो, अब जैसा भी है थोड़ा ही प्रॉफिट है बट वही हमें बुक करना पड़ेगा क्योंकि मूवमेंट्स नहीं हुए हैं। हालांकि जिन्होंने भी एच एल के अंदर बाइंग किया है ना, उनका स्टॉप लॉस पूरी तरह से सेफ रहा। सेफ रहा का मतलब कि अगर सही पॉइंट ऑफ एक्शन पर उन्होंने बाई किया तो लास्ट तक उनका स्टॉप लॉस सेफ रहा है। इसलिए हमने मना किया था कि इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग नहीं करनी, क्योंकि डेली टाइम फ्रेम के एनालिसिस के अकॉर्डिंग यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग है ही नहीं। यहाँ पर ग्रीन कैंडल फॉर्म होनी चाहिए और सिर्फ आज ही नहीं, कल के सेशन में भी हम देख रहे हैं कि इसके अंदर एक ग्रीन कैंडल ही बनेगी। आप देखिए, जैसे ये देखिए, एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई है, अब ये एक बन गई एक मदर कैंडल। मदर कैंडल के बन जाने के बाद से, क्योंकि अब ये मदर कैंडल है और आज का सेशन जैसे कंप्लीट होगा इसका हाई हमारे लिए एक रेजिस्टेंस बन जाएगा। अब ये एक रेजिस्टेंस है और इसके बाद में जो सबसे लास्ट अपना रेजिस्टेंस बन रहा है वो ये वाला, यानी कि 3913 और 3945 ये रेजिस्टेंस एरिया है। प्राइस तब तक वीक है जब तक हमारे इन दोनों लेवल्स के नीचे की तरफ ट्रेड कर रहा है, और यहाँ से जब ये अप साइड की तरफ जाएगा ना तो इसके अंदर एक प्रोग्रेस हम बोल सकते हैं कि बुलिशनेस होने की शुरुआत होगी एक तरह की। हालांकि लोज अप साइड की तरफ शिफ्ट हुए हैं और कल के सेशन में हमें ऐसा लगता है कि आज का जो हाई लगा है कल के सेशन में वो हाई ब्रेक होना चाहिए और प्राइस में एक और ग्रीन कैंडल में मार्केट फॉर्म करते हुए दिखानी चाहिए। अब लोअर टाइम फ्रेम पर चलते हैं, 3000 के अराउंड चल रहे हैं, वन इस टू वन पर आ गए। तो ये जो ट्रैप वाली बात हमने बोली थी, आई होप कि क्लियर हुई होगी। देख रहे हैं ना कि मार्केट किस तरह से अप या डाउन साइड की मूवमेंट्स दिखाती है। ये गई अप में ही है, डाउन साइड की तरफ आई है एंड यहाँ से फिर से अप में चली गई। पेशेंस नहीं है जिनके पास, ट्रेंड एनालिसिस करना नहीं आता तो वो क्या करेगा। मान लीजिए डे हाई टूटने के बाद उसने बाई किया, यहाँ पर बाई किया, सीधे लॉस। फिर सोचेगा अच्छा चलो डे हाई है, डे हाई ब्रेक करने, यहाँ पर अगर उसने प्रॉफिट बुक कर लिया तो ठीक है, अदरवाइज जैसे ही प्राइस आपका नीचे की तरफ आने लगा फिर से लॉसेज होने स्टार्ट हो। ये जो अपनी ग्रीन वाली लाइन है 3849.70, जैसे प्राइसेस के नीचे आए फिर से लॉस होने स्टार्ट हो जाएंगे। अगर एक सही जगह पर आपने एंट्रीज नहीं ली हैं और ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन सही से नहीं किया है, एनालिसिस आपने सही से नहीं की है, तो बहुत ज़्यादा चांस है कि फिर आप लॉस में ही काटोगे अपना सौदा। ट्रैप से बचना है, ट्रैप को समझना है तो पहले ये देखना होगा कि ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन हमें किस तरह से करना है। आज के सेशन में कलर क्या फॉर्म हो सकता है, रेड या ग्रीन कैंडल फॉर्म हो सकती है। वॉल्यूम्स और प्राइस इन दोनों को मर्ज करके काम करना होगा और एक एक्सपेक्टेड मूव हमें फाइंड करना होगा। और सिर्फ वो मूव फाइंड ही नहीं करना होगा, जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे तो सुबह में हमने जो बोला था कि उसके ऊपर हमें बिलीव भी करना है और उसको कंटिन्यू भी आगे की तरफ रखना है। ये सब एक तरह का ट्रैप है। देखिए हाई ब्रेक हुआ, प्राइस नीचे, फिर से देखिए प्राइस ऊपर चला गया, हाई ब्रेक हुआ, प्राइस वापस से नीचे हुआ ना, स्विंग चला गया भाई। यहाँ पर स्टॉप लॉसेस कई लोगों के रखे होंगे, सारे के सारे स्टॉप लॉस चले गए। जैसे ही स्टॉप लॉस गए देखिए वापस से मार्केट अप साइड की तरफ। ये सब एक तरह के ट्रैप होते हैं। एक चीज़ और होती है, जैसे इसको ड्राइंग के थ्रू हम लोग समझेंगे। अब कोई प्राइस है जो कि हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है और एक अच्छे ट्रेंड्स के थ्रू प्राइस आपका अप मूव हमें दिखा रहा है। प्राइस नीचे की तरफ गिरा और इसने एक ले लिया सपोर्ट। हमने क्या किया कि जैसे ही सपोर्ट नीचे की दिशा में ब्रेक हुआ हमने बाई कर दिया। बट थोड़ी ही दूर पर हम देख रहे हैं कि जैसे मार्केट यहाँ पर आई है, अब ये साइड वे है ना, इसके बाद में डायरेक्ट अप साइड की तरफ के मूव्स होने लग गए। ये भी एक तरह का ट्रैप होता है।
जैसे ही प्राइस ने आपके सपोर्ट को ब्रेक किया, आपने यहाँ पर शॉर्ट कर दिया, बट यहाँ पर मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस आपने नहीं की कि ऐसा तो नहीं है कि हायर टाइम फ्रेम पर वहाँ पर कोई सपोर्ट हो, कोई एक्सपेक्टेड रिजेक्शन पॉइंट्स हो। और ये अक्सर होता है आपका डेली टाइम फ्रेम पर। जैसे देखिए इसका बहुत अच्छा एग्जांपल आपको आई सी आई सी आई बैंक में देखने को मिलेगा। ये एक लेवल बना ब्रेकआउट, एंड ब्रेकआउट्स के बाद में सीधे शॉर्ट। मार्केट नीचे तो, नीचे की दिशा में तो आई है, बट हम यहीं पर देख रहे हैं कि जैसे ही इस जगह पर मार्केट आई ना, यहाँ पर जो रेड वाली कैंडल फॉर्म हुई, जैसे इस जगह पर आई है साइड वे और यहाँ से फिर सीधे ऊपर, और फिर ये इस वाले लेवल से नीचे आ नहीं पाई, nine seventy three point eight zero इसके नीचे नहीं आई है। बार बार देखिए इसने कोशिश की है नीचे की तरफ जाने की, लेकिन अप, फिर से देखिए नीचे की तरफ जाने की कोशिश की, फिर से अप। अगर हमें ये नहीं मालूम है कि ऐसा तो नहीं कि ये वाली जो ब्लैक वाली लाइन है ये कोई हायर टाइम फ्रेम का कोई एक्सपेक्टेड पॉइंट हो, इसकी जो रियलिटी आपको पता चलेगी ना डेली टाइम फ्रेम पर पता चलेगी कि एक्चुअली ये क्यों यहाँ से मूवमेंट्स बार बार चेंज कर रहा है अपने। देखिए कल के सेशन का एग्जैक्ट हमारा हाई है, डे हाई यहाँ पर। अब हमने कल का हाई मार्क कर लिया, इससे क्या हो जाएगा, कुछ चेंज हो गया क्या इससे? हाँ चेंज हो गया। आपका जो प्रोस्पेक्टिव है ना ट्रेड करने का, वो चेंज होता है इससे। अब आप लोअर टाइम फ्रेम पर देखो, लोअर टाइम फ्रेम पर कई सारी चीज़ें आपकी इससे बहुत बेहतर बन जाती हैं। मान लीजिए कि आपने कोई ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट किया, तो पता है क्या होगा, पहली चीज़ तो मार्केट चल चुकी है, तो हम ये बिल्कुल भी नहीं कहेंगे कि यहाँ से एंट्री लेते ये करते तो ये हो जाता और ये ऐसा चला जाता, ये सब फालतू की बातें होती हैं। पहली चीज़ तो ये कि आपको एंट्री मिलती ही नहीं, यहाँ पर प्राइस सीधे नीचे गिर गया है। बहुत ज़्यादा एग्रेसिव एंट्री लोगे तो हो सकता है आपको यहाँ या यहाँ पर एंट्री मिले और सीधे लॉस, वो लॉस ही होगा क्योंकि यहाँ पर आप निकलोगे नहीं। दो चार पाँच रुपए के लिए अगर ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो ठीक है, फिर तो वो हो सकता है आप इस ट्रेड में प्रॉफिट बना लीजिए, लेकिन इसके बाद में जो ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे उसमें लॉस हो जाएगा। तो ओवरऑल हम माने कि यही कि आपने ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया और वो हुआ है लॉस, क्योंकि टेक्निकली यही होगा। आपने ट्रेड एग्जीक्यूट किया, थोड़ी देर आपको प्रॉफिट दिखाया और फिर सीधे ही अपसाइड की तरफ चला गया। जिस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट पर आपने ट्रेड एग्जीक्यूट किया ना, आपका स्टॉप लॉस एक्चुअली यहाँ पर जा चुका है और ये चीज़ें आपकी बच सकती थी। कैसे कि आपको मालूम है कि यहाँ पर आपका डे टाइम फ्रेम का लेवल है। आप कोई भी एक्शंस अगर आपको लेने हैं ना, आप यहाँ से लोगे। अगर आपको बाइंग करनी है तो यहीं से आप बाइंग करोगे। अगर आपको शॉर्ट सेलिंग करनी तो इसके नीचे जितने भी आपके स्विंग्स लगेंगे, सपोर्ट्स फॉर्म होंगे, इन सपोर्ट्स के ब्रेक होने के बाद में ही आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। देखिए जैसे कि मॉर्निंग का जो लो लगा था वो ये वाला था, ये वाले पॉइंट। अब देखिए मार्केट ने इस लो के नीचे कोई भी क्लोजिंग नहीं दी। मॉर्निंग के जो स्विंग्स लगे थे आपके, चाहे इसको ले लो आप या फिर इसको ले लो, इन स्विंग्स को ब्रेक नहीं किया, ये इसी जोन से आप में चली गई है। तो यहाँ से ना तो बाइंग है ना तो सेलिंग है, कोई कोई मूवमेंट्स नहीं है।
लेकिन इसी के जस्ट अपोजिट आप हायर टाइम फ्रेम पर एनालिसिस मत करो, लोअर टाइम फ्रेम पर करो ना, आप बहुत बार ट्रैप हो जाओगे। लोअर टाइम फ्रेम को आपको बहुत अच्छे से कंफर्मेशन दिखाई पड़ेंगे, फाइव मिनट पर आपको एंट्री मिलेगी, एसएल मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, ट्रेड भी एग्जीक्यूट कर दोगे, प्रॉफिट में आ जाओगे, लेकिन दो सेकंड में प्रॉफिट और फिर सीधे सीधे फिर वो लॉस में कन्वर्ट होता चला जाता है। इस तरह के आपको एक और दो नहीं सैकड़ों एग्जाम्पल मिलेंगे, सैकड़ों एग्जाम्पल, जहाँ पर सब ट्रैप होंगे पैसा वहीं बनेगा। इसलिए देखो वो जो कम लोग देख पा रहे हैं, जो हम देख रहे हैं वही आप देख रहे हो, वही तीसरा आदमी देख रहा है, वही चौथा देख रहा है, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। तो अच्छा ये रहेगा कि वो ट्रेड ही आप एग्जीक्यूट ना करो। तो आई होप कि सारी चीज़ें समझ में आएंगी एक ही वीडियो में, क्योंकि जो स्टॉप लॉस हंटिंग का सब्जेक्ट है, ट्रैपिंग का जो सब्जेक्ट है ना, बहुत ह्यूज, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। पूरी पूरी लाइफ ख़त्म हो जाती है लेकिन ये सब्जेक्ट ख़त्म नहीं होता है जितना अभी तक हम समझ पाए हैं। एक पॉइंट हमें देखने को मिलता है, लेकिन ये अगर हमें एक पॉइंट देखने को मिला ना तो ये सब्जेक्ट एक पॉइंट का नहीं है, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। हम लोग जितना जानते जाते हैं, जितना समझते जाते हैं, ये उतना ही बड़ा होता चला जाता है। तो आज की वीडियो में जितना है ठीक है, अगले वीडियो में हम और भी ज़्यादा कोशिश करेंगे कि इसको और भी ज़्यादा गहराई से हम आपको समझाने की कोशिश करें, जितना हम समझ पाएंगे। सो आज का ट्रेड हम यहीं पर क्लोज करते हैं। अभी का देखिए कितना क्या चल रहा है, दो हज़ार तीन सौ, अभी तीन हज़ार का था ना, तुरंत ये जो ब्लैक वाली कैंडल अपनी बनी, इसने प्रॉफिट ले लिया हम लोगों का। <laughs> आज की किस्मत में बस यही था, वरना मालूम होता तो वन परसेंट का ही हम टारगेट लेकर के निकल जाते, लेकिन नहीं, एच एल बड़ा स्टॉक है, बड़ा इन द सेंस कि इसके अंदर जो मूव्स होते हैं ना वो अच्छे मूव होते हैं। ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का मिल रहा है। अब नहीं होगा, टाइम काफ़ी हो गया है और अपनी तरफ से ऑर्डर लगाने का जो टाइम होता है वो ख़त्म हो गया। लीजिए दो हज़ार चार सौ रुपये का प्रॉफिट है और ये ऑटोमेटिक निकली प्राइस, हमने हमने कोई प्राइस वगैरह सेट नहीं किया था। Loading data please wait, refresh कर लेते हैं। Fully executed, three eight one nine stop loss cancel है। मार्केट प्राइस पर हमारा प्राइस निकला है और क्वान्टिटीज निकली है three eight four nine point seventy four, three eight four nine point seventy four, three eight four nine point seventy four. ये लीजिए, यहाँ पर हम लोग बाहर निकले तो ये अपने रिवाइज टारगेट है, पूरा का पूरा टारगेट अपना पेंडिंग पड़ा हुआ है। बाकी मार्केट है, देखते हैं क्या होता है। फिलहाल आज का जो अपना प्रॉफिट है, ऑर्डर बुक में चलेंगे, दो हज़ार कुछ रुपये का हुआ था ऑर्डर बुक, पोजीशन बुक में, पोजीशन बुक, पोजीशन बुक दो हज़ार चार सौ इक्कीस रुपये का। इसको भी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। दो हज़ार चार सौ इक्कीस चार दो हज़ार, कितना टाइम लगा रहा है, दो हज़ार चार सौ इक्कीस रुपये का प्रॉफिट है, ठीक है, सही है। हेलो ट्रेडर्स, लास्ट ट्रेड में जो डिस्कशन हम लोग कर रहे थे, ट्रैप देखिए किस तरह से हो रहा है। अब इस वाले ट्रेड में देखिए नाइन फिफ्टीन से लेकर के हाई तक इसने करीब चार परसेंट का मूवमेंट दिखाया है, पाँच परसेंट के आसपास का। और हाई पर जाकर के क्योंकि लगातार यहाँ से बाइंग हो रही है, नाइन फिफ्टीन का हाई गया, एक मदर कैंडल का हाई गया, अगेन प्राइस ने एक स्विंग लगाया, एक मदर कैंडल का हाई गया। यहाँ से कौन ऐसा होगा जो बाई नहीं कर लेगा।
हालांकि एक एक्सपेक्टेड रेशियो होता है कि अगर इसके ऊपर प्राइस आपका निकलता है तो बाई नहीं करना, लेकिन ये टेक्निकल चीज़ें हैं जो कि एक गलत ट्रेड से आपको बचा ले जाती हैं, सभी लोगों को नहीं पता होता ये सब। अब प्राइस जैसे ये एक रेजिस्टेंस पर पहुंचा, हमने देखिए क्या किया है, एग्जैक्ट ये इसका एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस पॉइंट है और आज के लिए हो सकता है ये स्विंग बन जाए और यही पॉइंट इसका एक हाई बने। ये हाई आज नहीं टूटना चाहिए। इसके जो आपको सिग्नल्स मिलेंगे डेली टाइम फ्रेम पर मिलेंगे। देखिए एक कैंडल का शेप हम आपको बताते हैं, जनरली सभी लोग जानते होंगे कि ये और ये एक्चुअली होता क्या है ना, देखने में ये कैंडल बुलिश होती है और ये होती भी है अगर प्राइस हाई को तोड़ दे और अप साइड की तरफ चला जाए तो ये बुलिश हो जाती है। इसमें वॉल्यूम्स के कुछ एस्पेक्ट्स रेशियो होते हैं, उन वॉल्यूम्स उन वॉल्यूम्स के ऊपर डिस्कशन नहीं करेंगे अभी। सिर्फ आप एक काम करो कि प्राइस को समझो। प्राइस जैसे जैसे अपसाइड की तरफ गया बुलिश है। अब वापस से प्राइस को इस लो तक नहीं आना चाहिए, क्योंकि जो पिन बार हो गया, रेजिस्टेंस एरिया हो गया, पब्लिक क्या करती है ना, यहाँ पर सिर्फ हाइस को देखती है। जो नॉर्मल एक ट्रेडर होगा वो हाई को देखेगा, सोचेगा हाई टूट गया है अब हम लोग बाई कर लें। लेकिन जब हम हम लोग ये बात करते हैं ट्रैप की, ट्रैप इन द सेंस कि जो पब्लिक सभी लोग नहीं देख पा रहे हैं, जो सभी लोग नहीं देख रहे हैं, तो वो क्या है, हाई तो सब देख रहे हैं, लोस कौन देख रहा है इसके, क्योंकि जो इतना भी गेम चल रहा है ना वो यहाँ लो पर हो रहा है, लो पर भी हो रहा है, लेकिन लोस को निकाल दिया जाता है। प्राइस जैसे ही अपनी रेंज के अंदर एंटर किया, बस कंप्लीट, लगता है कि जैसे इस कैंडल का काम ख़त्म हो गया। बट इस लो पर एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस होता है। प्राइस अगर इस रेजिस्टेंस के नीचे ट्रेड करता हुआ आपको दिख रहा है तो क्योंकि इस पिन बार के लोस पर बहुत सारे बायर्स थे, यहाँ पर बहुत सारे बायर हैं जो कि प्राइस को अपसाइड की तरफ लेकर के गए हैं। अब यहाँ पर जैसे प्राइस ने एक रेजिस्टेंस लिया ना, ऊपर की तरफ जाना है तो, तो बायर्स अपसाइड की तरफ चले जाएंगे, उनको प्रॉफिट्स होंगे। इन बायर्स के अगर आपको स्टॉप लॉसेस लेने हैं तो क्या करना होगा, प्राइस जैसे इस रेजिस्टेंस पॉइंट पर आ रहा है हम लोगों को शॉर्ट सेलिंग करनी होगी। तो यहाँ पर जितने भी बायर्स हैं उनके स्टॉप लॉसेस जाएंगे और हम लोगों का बनेगा प्रॉफिट। ये समझ रहे ना, ये बहुत एक तरह से हम लोग बोल सकते हैं कि जब हम लोग बहुत हड़बड़ी में काम कर रहे हों, ग्रीन कैंडल देख करके तुरंत हमारा बाइंग का व्यू बन जाता है, रेड कैंडल देख करके शॉर्ट का व्यू बन जा रहा है, सेगमेंट्स, अरे सब ऑप्शन फ्यूचर ये वो, एक लॉट दो लॉट चार लॉट पांच लॉट में सब लोग काम कर रहे हैं, एक एक कैंडल लेकर के बाहर निकलने की जब एक मेंटेलिटी है ना, उस मेंटेलिटी के साथ जब आप काम करोगे तो ये सारी चीज़ें बहुत दूर की आप, आप समझ ही नहीं सकते ये कहाँ कहाँ तक आपको लेकर के जाएंगे, आप इसके ऊपर सोचोगे ही नहीं, है ना। वो आदत है ना, वो जो हम चाहें जितना भी बोलें कि ऑप्शंस करोगे लॉस होगा, ऑप्शंस करोगे लॉस होगा। एक समय जो कि मार्केट में हम लोगों को देना चाहिए उसके पहले अगर हम लोग जा कर के ऑप्शन इवन फ्यूचर्स या कुछ भी करते हैं, सेगमेंट्स में काम करें जहाँ पर लॉट्स लेकर के काम होता है ना, बड़े क्वांटिटीज़ को लेकर के काम होता है, ऐसे में लॉस ही करोगे आप।
तो फिर से हम वही बात बोल रहे हैं, अगर आपको सिखाएगा कोई भी, अगर सेगमेंट आपको trading सिखा सकता है या मार्केट में सर्वाइव काम करना सिखा सकता है तो वो इक्विटी ही है। निकलना यहीं से पड़ेगा आपको, बाकी आपकी मर्जी, जिधर आपका मन हो जाओ, लेकिन करोगे लॉस ही। और ये कोई नेगेटिविटी नहीं है, ये सच्चाई है कि किसी सेगमेंट को, एक पर्टिकुलर सेगमेंट को लेकर के हम आपको नेगेटिविटी उसकी, उसकी नेगेटिव बातें कर रहे हैं और आपको डीमोरलाइज कर रहे हैं, है ना, ये सब नहीं है। आप खुद से सोच करके देखिए, अगर आप कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करो, दो सौ रुपये के स्टॉप लॉस अगर आप नहीं संभाल पा रहे हो तो आप संभाल दो हज़ार भी नहीं पाओगे। तो जैसे दो, दो सौ रुपये में आपका स्टॉप लॉस जाएगा, सेम उसी तरह दो हज़ार का भी स्टॉप लॉस जाएगा। तो क्यों ना दो सौ रुपये की स्टॉप लॉस दे दे करके हम लोग कुछ सीख लें। उधर दो हज़ार रुपये का ट्रेड करके आप सिर्फ एक ट्रेड करोगे, दो हज़ार रुपये दे करके एक ट्रेड करोगे, यहाँ वही दो हज़ार रुपये ले आओ और दो दो सौ रुपये करके आप कम से कम तो दस ट्रेड कर लोगे। और सबसे ज़्यादा सीखोगे किसमें, जिसमें आपने दो सौ रुपये का स्टॉप लॉस डिफाइन किया हुआ है। हालांकि आपके पास बहुत पैसा है, लेकिन जानबूझ करके क्यों टेक्निकल एनालिसिस सीखनी है। अब हम जब दो हज़ार रुपये का लॉस कर देते हैं ना, तो हमारा फिर मन में ये आता है कि कैसे ये लॉस रिकवर हो। अब इतना बड़ा जो लॉस हो गया उसमें फिर हम लोग अपना फोकस खो देते हैं। फिर जो भी आपने इससे पहले सीखा हुआ है ना, उसके ऊपर से फिर ध्यान हट जाता है, मन हट जाता है, हम लोग क्या करें, कैसे करें, लॉस कर दिया, है ना। ये हम डिस्कशन ही क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जब हम लोग बात कर रहे हैं स्टॉप लॉस हंटिंग की, ट्रैपिंग की, ये सब बहुत आगे की चीज़ें हैं, बहुत आगे की चीज़ें हैं। पहले छोटे-छोटे कुछ हर्डल्स उनको तो पार करें। आपने कभी कैंडल्स को गौर से देखा नहीं, उनके हाइज और लोज का इंपॉर्टेंस का आपको पता नहीं है, वॉल्यूम्स के क्या रूल्स होते हैं आपको पता नहीं है, और हम लोग बातें बड़ी-बड़ी कर रहे हैं, स्टॉप लॉस हंटिंग की बातें कर रहे हैं, ट्रैपिंग की बातें कर रहे हैं। अभी हक ही नहीं बनता है हमको वहाँ तक जाने का या उसे समझने का, क्योंकि छोटी-छोटी कई सारी चीज़ें वहाँ पर हम लोग फंसे हुए हैं। आपको रिस्क मैनेजमेंट इतना हल्का लगता है कि आप उसके ऊपर कभी फोकस ही नहीं करते। जब हम ये बात बोल रहे हैं कि टेक्निकली भले आप गलत हो जाओ, लेकिन रिस्क और मनी मैनेजमेंट तो कभी नहीं बिगड़ना चाहिए। अगर वो बिगड़ा तो समझ लीजिए सब बिगड़ गया। तो ये सारी बातें आपको हल्की लगती हैं। जो हम बोलते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा समय आप प्राइस एक्शंस को समझने में दो और ऐसे सेगमेंट में काम करो जहाँ पर कम पैसे में ज़्यादा सीख पाओ, ये बातें आपको हल्की लगती हैं। लेकिन आगे आपकी मर्ज़ी, हम थोड़ा-थोड़ा बस हिंट देने की कोशिश करते हैं कि एक सही रास्ता क्या होगा, है ना। अदरवाइज़ सभी लोग वही काम कर रहे हैं, आप लोग भी वही काम करो, सभी लोग लॉस ही कर रहे हैं जितना हम देख पा रहे हैं। सभी नहीं बोलना चाहिए, लेकिन सौ में पंचानवे लोग लॉस कर रहे हैं और वो पांच ऐसे हैं कि जो एक सही रास्ते से होकर के गए हैं, एक सही सफ़र उन्होंने तय किया है, वो लोग ठीक ठाक काम कर रहे हैं। और आपको लग रहा है कि आप जाओगे दो रात, तीन रात, एक महीने, दो महीने, पाँच महीने, छः महीने में आप उस जगह पर पहुंच जाओगे जहां अगला दस साल या पंद्रह साल दे करके बैठा हुआ है, तो इट्स इम्पॉसिबल। काफ़ी बातें हो गई फ़िलहाल, सब एक बातें शुरू करो तो फिर वहाँ से फिर बढ़ती चली जाती हैं। यहाँ पर हम लोग पिन बार के ऊपर डिस्कशन कर रहे थे, ये वाला पिन बार। तो एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, हाई ही नहीं, आप इसका लो भी देखो, लो से सपोर्ट ही नहीं, रेजिस्टेंस भी देखो, इतनी सी चीज़ देखो। और अब देखो एंजल वन में किस तरह से हम लोगों को एक पॉइंट ऑफ एक्शन मिला है ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। जब आप डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो यहाँ पर ये पिन बार देखिए, इसके बाद में ये वाली पिन बार देखिए, हालांकि कई सारी बनी है लेकिन जो सिग्निफिकेंट आपको ये और ये वाली कैंडल्स दिखा देंगे ना, वो अदर कैंडल्स नहीं दिखा पाएंगे। आप चाहे तो इनके लोज मार्क कर लो। अब देखिए प्राइस ने हाई ब्रेक किया, हाई के बाद में देखिए ना मार्केट ने मूव दिखाया अपसाइड की तरफ, है ना, कितने परसेंट का मूव हुआ ये, पाँच परसेंट का मूव हुआ। और यहाँ पर देखिए जब ये पिन बार टूटी है तो कितने परसेंट का मूव हुआ है, लीजिए पंद्रह परसेंट का मूव हुआ है। बट अब हाई टूटा है, अपसाइड की तरफ प्राइस चला गया। अब इसके लो से सबका ध्यान हट जाएगा, क्या हो सकता है, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, किस तरह के मूवमेंट्स हो सकते हैं, इन सब पर ध्यान हट जाएगा और यहीं से एक्चुअल ट्रैप्स होते हैं। आपको क्या लगेगा ना कि प्राइस जैसे ही इस पिन बार पर आया यहाँ से मूवमेंट इसके अप साइड की तरफ होंगे, लेकिन देखिए वापस प्राइस हमारी इस रेंज के अंदर आ गया और लास्ट सेशन की जो क्लोजिंग हुई यहाँ पर हो गई है। और फिर से देखिए ओपनिंग इस जगह पर प्राइस सीधे अपसाइड की तरफ चला गया। अभी लोअर टाइम फ्रेम पर हम लोगों ने क्या देखा था कि प्राइस ने नाइन फिफ्टीन का हाई ब्रेक किया है, मदर कैंडल के हाई ब्रेक हुए तो प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जाएगा। बट देखिए प्राइस ट्रेड कहाँ पर है ना, प्राइस सीधे आपको लोअर टाइम फ्रेम पर अप ट्रेंड दिखा रहा है, जा रहा है जा रहा है जा रहा है। आप बाई कर लो, करो बाई, थोड़ी देर प्रॉफिट दिखाएगा, इसके बाद में देखिए किस तरह से मार्केट अभी नीचे आई है। और अगर हम सही है ना तो पता है नाइन फिफ्टीन का जो भी हम लोगों ने हाई अगर हम मार्क कर दें, ये देखिए नाइन फिफ्टीन का हाई, यहाँ तक मार्केट आएगी ही आएगी, इस जगह तक मार्केट को आना ही पड़ेगा, क्योंकि सबसे जो पहला सपोर्ट पड़ रहा है वो नाइन फिफ्टीन का जस्ट हाई ही है और एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पर हम लोगों ने इसे पकड़ा हुआ है। ये जो हाई है हमारा, हाई से प्राइस भी सीधे नीचे की तरफ जा रहा है और जो पॉइंट अभी हम लोगों ने मार्क किया था ये यहाँ पर प्राइस आपको थोड़ा सा रुक सकता है, थोड़ा सा यहाँ पर कैंडल्स बन सकती है green red green red green red करके, और रेड कैंडल फॉर्म होकर के सीधे एक या दो कैंडल में मूव डाउन साइड की तरफ आपको देखने को मिल सकता है, जो एक एक्सपेक्टेड मूव है जो हम इमेजिन कर पा रहे हैं। समझने की कोशिश कीजिए इसको, बहुत ज़्यादा इसमें वो नहीं करना है, आपको इसमें हेल्प कर देंगी वॉल्यूम्स। वॉल्यूम्स देखिए क्या कर रही हैं कि प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है, जो कम वॉल्यूम कर देंगी वो दुनिया को कोई इंडिकेटर नहीं कर सकता। प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है, वॉल्यूम्स नीचे गिर रही हैं, ये एक तरह से स्ट्रेंथ शो करती है। अब यहाँ पर देखिए जैसे ही वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई प्राइस हमारा एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पर बढ़ गया, रेजिस्टेंस पर है। अब अगर हाई ब्रेक हो जाता तो मूवमेंट्स इस तरह से होता है कि प्राइस ने रेजिस्टेंस ब्रेक किए हैं, बट वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं, प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है। अब यहाँ से जैसे ही प्राइस अपना फर्स्ट सपोर्ट ब्रेक करेगा ना, आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे मूवमेंट्स, छोटी छोटी चीज़ें। सेम चीज़ पता है आप जब डेली टाइम फ्रेम पर देखो तो डेली टाइम फ्रेम पर यहाँ पर देखिए प्राइस आपका बहुत स्ट्रांगली नीचे की दिशा में जा रहा है, वॉल्यूम्स बढ़ रही हैं, प्राइस भी आपको बिल्कुल एक दिशा में नीचे की तरफ गिर रहा है।
और प्रीवियस ये जो ब्लैक वाली लाइन आप देख रहे हो, ये है एग्जैक्ट इसका रेजिस्टेंस पॉइंट। प्राइस ने क्या किया, एक ओपनिंग दिखाई, हाई की तरफ गया, एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पर आया, अब यहाँ से रिट्रेसमेंट देख रहे हैं ना। अगर इन जनरल आइज से या एक कॉमन नज़रिए से जब हम मार्केट को देख रहे हैं तो हमें क्या सिग्नल दिख रहा है, बाई का। बट जब ओवरऑल एनालिसिस हम लोग कर रहे हैं, प्रीवियस सेशंस के लोज और हाइस को मार्क कर रहे हैं, तो हमें क्या पता चल रहा है कि वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं, प्राइस नीचे आ रहा है, उसने लोज की तरफ अपनी ओपनिंग दिखाई, वापस रिट्रेस होने के लिए प्राइस अपसाइड की तरफ गया और फिर से नीचे की दिशा में अपना ट्रेंड को कंटिन्यू कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें दिख रही हैं, समझ में आ रही हैं, है ना। लेकिन फिर से वही बात, हम लोग बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, स्टॉप लॉस को किस तरह से हंट किया जा रहा है, कैसे बड़े प्लेयर्स काम कर रहे हैं, ये सब कुछ किस तरह से हो रहा है। लेकिन पहले की छोटी छोटी चीज़ें उन्हें हम लोगों को ख़त्म करना होगा, कंप्लीट करना होगा, उन चैप्टर्स को कंप्लीट करना होगा, तब हम लोग इन पॉइंट्स को अच्छे से समझ सकते हैं। वरना क्या है ना, ये सिर्फ बातें ही होंगी। ये वीडियो देख लोगे, हो सकता है आने वाले एक दो सेशंस में या ट्रेड्स में आपको ये सारी बातें याद भी रहे, बाद में आप भूल जाओगे। और भूल क्यों जाओगे, इसके पीछे भी रीज़न है ना। आप इन सारी चीज़ों से पहले बहुत दो तीन बार हम बोल चुके हैं अभी, छोटी छोटी कई सारी चीज़ें, छोटे छोटे चैप्टर्स हैं, वो कंप्लीट करने होंगे। अब हम लोग इस चीज़ को एक्सप्लोर करने की कोशिश करें, लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए कुछ हमें लाइंस चाहिए होंगी, कुछ सपोर्ट्स, कुछ रेजिस्टेंस, कुछ स्टॉक सिलेक्शंस, कैंडल्स के बिहेवियर को समझना, वॉल्यूम्स के बिहेवियर को समझना। जब इन सारी चीज़ों को देख लेते हैं तब हमें एक ब्रॉड मार्केट समझ में आती है। तब फिर हम लोग ट्रैप्स की तरफ जाते हैं। ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं, पोजीशन बुक अभी कितना 2800 का चल रहा है प्रॉफिट। इसके अंदर जो मेन टारगेट्स हमने लगा रखे थे अपने, हमारी ब्लैक वाली कैंडल 920 की जो बनी थी, इसका जस्ट हमारा क्लोज प्राइस आज का टारगेट था। हालांकि मॉर्निंग में जो चीज़ हमने आपको बताई थी कि 915 के हाई पर मार्केट को आना चाहिए, सो वहाँ पर तो बहुत देर तक प्राइस ने ट्रेवल किया। बट मेरा ऐसा मानना था कि 920 की कैंडल के क्लोज प्राइस तक, बिकॉज आज की एक काफ़ी सिग्निफिकेंट कैंडल थी और यहीं पर इसका सपोर्ट था, बट यहाँ तक मार्केट नहीं आई और थोड़ी दूर का मूवमेंट दिखा देने के बाद में देखिए जैसे यहाँ से और फिर रिटर्न हो गई और ये तब से पूरी तरह से साइड में कोई बड़ा मूवमेंट नहीं है और करीब ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार का प्रॉफिट हम लोगों को मार्केट ने शो किया था। बट अभी जो है इसमें करीब पोजीशन बुक में चलेंगे पाँच छः हज़ार रुपये का प्रॉफिट चला, लगभग लगभग वो हाफ हाफ प्रॉफिट हो गया है। बट अभी हम निकले नहीं हैं और निकलने का टाइम हो चुका है, तो अब बहुत ज़्यादा वेट नहीं करेंगे। ये वाली जो कैंडल है अपनी तीन बजकर दस मिनट पर कंप्लीट जाएगी, तीन बजकर पाँच मिनट की ये कैंडल है। साइड में रहा, कुछ कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं है। एक स्पाइक मॉर्निंग में दिखाई पड़ी थी हम लोगों को यहाँ तक, हालांकि दो ढाई परसेंट का मूवमेंट मिला, बट मालूम नहीं था कि टारगेट तक प्राइस आएगा ही नहीं। हमारा काम वेट करने का है, या तो टारगेट या तो स्टॉप लॉस। सो अब क्योंकि मार्केट क्लोज होने वाली, तो इस वक्त जो प्राइस चल रहा है हमें उतने पर यहाँ से एग्जिट करना होगा। स्टॉप लॉस ऑर्डर यहाँ से कैंसिल कर देते हैं हम लोग। पेंडिंग पड़ा हुआ है पंद्रह सौ अट्ठाईस रुपये पचास पैसे पर, पंद्रह सौ अट्ठाईस पचास, पंद्रह उन्नीस बीस और पंद्रह सौ चार पचास का प्राइस चल रहा है। So stop loss order cancel.
और अब एक बाई का ऑर्डर हम लोगों को लगाना है, पंद्रह सौ चार पचास। बाई का ऑर्डर लगाएंगे नहीं, मार्केट के ऊपर <laughs> छोड़ देंगे, देखते हैं मार्केट क्या प्राइस देगा हम लोगों को। ये जो लास्ट के मूवमेंट होते हैं ना, इसमें बड़ा मज़ा आता है। आ, मार्केट के ऊपर हम छोड़ देंगे इसको, देखते हैं मार्केट हमें क्या प्राइस देगा। थोड़ा सरप्राइजिंग होगा हम लोगों के लिए, तो प्रॉफिट भी हो सकता है और लॉस इस वक्त जो अपना जो प्रॉफिट है वो कम भी हो सकता है, तो ये रिस्क लेकर के चलना पड़ेगा। पाँच हज़ार छः सौ अस्सी रुपये का प्रॉफिट चल रहा है, हो सकता है ये इंक्रीज़ भी हो जाए और हो सकता है ये लेस भी हो जाए। देखते हैं क्या <laughs> क्या होता है, ये ये देखते हैं। पाँच हज़ार छः सौ का चल रहा है। ये होता है गेम पूरा। अब ये कुछ वो पॉइंट्स होते हैं जहाँ पर आकर के हम लोग फाइनली ये बोल सकते हैं कि हम लोग मार्केट को एंजॉय करते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। अब है देखिए प्राइस नीचे की तरफ जा रहा है, प्रॉफिट्स इंक्रीज हो रहे होंगे। यहाँ पर देखिए छः हज़ार पाँच सौ थाउजेंड रुपीज़ का तुरंत हुआ प्रॉफिट। बट रैंडमली हम लोग कुछ भी कुछ भी एग्जीक्यूशंस कर रहे हैं, किसी मनचाही क्वांटिटी के साथ काम कर रहे हैं, कोई मैनेजमेंट नहीं है, किसी तरह का कोई डिसिप्लिन नहीं है, तो आप लोग यहाँ तक नहीं फ़िलहाल पहुँच सकते, क्योंकि शुरुआत में जो मिस्टेक्स हुई ना उसी पर आप फंसोगे, लॉस करोगे, प्रॉफिट करोगे, फिर वो जो लॉस होगा वो रिकवर होने में जाएगा आपका, फिर जो प्रॉफिट होगा वो लॉस में चेंज होगा, एट द एंड हो सकता है प्रॉफिट में जाओ लॉस में जाओ, ज़्यादातर लोग तो लॉस में ही निकलते हैं। तो शुरुआत में इसी सारी चीज़ों में आप फंसे रहोगे तो यहाँ तक कैसे। जब हम लोग ये बात बोल रहे हैं कि मार्केट को चलो एंजॉय करते हो, तो यहाँ तक का ये जो सफ़र है ना थोड़ा सा टफ है, रफ एंड टफ बोल सकते हो, काफ़ी मुश्किल सफ़र होता है। ये सारी चीज़ें मान करके तय करके चलो कि टाइम लगेगा, पेशेंस के साथ में एक सही सेगमेंट के ऊपर प्रैक्टिस ही करनी होगी। इधर उधर की चकाचौंध को देख करके बिलख नहीं जाना है कि नहीं अब तो हमें वही करना है। आजकल तो ट्रेंड चला है ना, टूट जाएंगे लेकिन छोड़ेंगे नहीं और जो भी है, तो एक लॉजिक के साथ में समझदारी के साथ काम करो, पागलपन नहीं होना चाहिए उसके अंदर कि बस आंख बंद करके अब यही करना है हमें, बस यूं ही करना है, वही करना है हम लोगों को, लेकिन वो जो वहाँ तक जाने का जो प्रोसेस है, जो रास्ता है, वो सही होना चाहिए कम से कम। और ये बातें हम बार बार बोलते ही क्यों हैं हम आपसे, ताकि एक सही प्रोसेस पता चले। लॉसेस जो करते हो ना वो लॉसेस कंट्रोल हों, ज़्यादा लॉस ना हो, प्रॉफिट ना करवा पाए हम आपको तो कम से कम आपको लॉस तो कम ही करवा देना, बंद करवा दें वो लॉस। इतना ही अगर हम करवा लेंगे तो मेरे लिए बहुत है। एक सही प्रोसेस में हो, हम सिर्फ बता ही सकते हैं आपको, बाकी करना नहीं करना ये तो आपके ऊपर, फाइनली आपके ऊपर ही डिपेंड करता है। बहुत सारे टर्म्स होते हैं इसके अंदर, बुल ट्रैप होता है, बेरिश ट्रैप होता है, साइडवेज के अपने ट्रैप्स होते हैं, वॉल्यूम्स के थ्रू हम लोग ट्रैप को कैसे पहचानते हैं, प्राइस के थ्रू, बहुत ब्रॉड, हमने बोला ना जैसे बहुत ब्रॉड सब्जेक्ट है, पढ़ने जाएंगे या फिर एक्सप्लेन करने जाएंगे तो काफ़ी टाइम जाता है इसके ऊपर। तो धीरे धीरे करके कुछ कुछ वीडियो में कुछ कुछ चीज़ें हम आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे, उसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे। अब देखिए हम लोग <laughs> बैठे हुए हैं ब्रोकर के भरोसे कि ब्रोकर देखें किस कितने प्राइस पर निकालेगा।
ओके लीजिए 5700 मिला, जबकि मार्केट देखिए कहाँ पर जा रही है, कितना अच्छा मूव आ रहा है, कितना प्यारा मूव आ रहा है, लेकिन स्क्वायर ऑफ टाइमिंग हो चुकी थी, शायद इस वजह से हम लोग बाहर निकल गए। ऑर्डर बुक में आप जाएंगे तो पंद्रह सौ चार रुपये पचपन पैसे पर सारी क्वान्टिटीज़, पंद्रह सौ चार रुपये पचपन पैसे पर। पोजीशन बुक पाँच हज़ार सात सौ, छः हज़ार चल रहा था ना, पाँच हज़ार सात सौ आ गया। <laughs> अगर बने रहते तो एक, एक करीब साढ़े सात आठ हज़ार रुपये का प्रॉफिट हम लोगों का दिख रहा होता, अभी चल रहा होता। कल के वीडियो में भी हमने आपको ये बात बोली थी कि अपना काम है एक एनालिसिस करो और उस एनालिसिस के ऊपर बिलीव करो, वेट करो, जस्ट वेट करो। पंद्रह सौ चार पैंतालीस ये कहाँ है? हम लोगों का जो प्राइस मिला है ऑर्डर का पंद्रह सौ चार रुपये पचपन पैसे का है। मैनुअली करते हैं इसको पंद्रह सौ। So thanks and I hope कि वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ आपको समझ में होगा, कुछ ना कुछ आपने इससे सीखा होगा, बेनिफिट्स मिले होंगे इससे। So thanks, good bye. And channel पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग लिंक भी ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि वहाँ पर हम अपडेट करते रहते हैं। So thanks and we will meet again.